वेलो नोस्कार स्वागत है अप सवीश्चर कर रहे हैं तो उनसे मेरी दो रिक्वेस्ट है सबसे पहला तो मैं आप से कहना चाहता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करने लिए ताकि मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका तो नौटिफिकेशन आपको देख जाए बहले ही उस टाइम पर आपके पास समय नहीं होगा लेकिन एक बार आप थमनेल देख लेंगे तो आपको पतार चल जाएगा इसमें मेरे काम यह कुछ चीज है की नहीं तो उस वीडियो को आप देख लिजे उसके बाद भी अगर कुछ आपका बसता है कोई क्वेश्चन है कोई क्वेश्चन है तो वो नीचे कॉमेंट सेक्षन में लिखे मैं उसको जरूर एड्रेस करूंगा अब देखो मैं यह क्यूं कह रहा हूं उसके पीछे एक कारण है कारण य कोई ऐसा जरूर होता है जो मुझसे पोस्टा है कि मुझे बताइए प्लीज की इन हेंट सेलरी कितनी होगी जबकि मैंने एक डेरिकेड़ वीडियो बनाया है इस पूरे इस टॉपिक को कवर करते हुए तो मैं एक टॉपिक ऐसा है जिस पर मैं लगबग आठ मिनट की वीड उसके बारे में किसी वीडियो के कॉमेंट में या डिम करके पूफिते हैं लेक हूफ कि आप वीडियो आसा ना करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो भी मैं मतलब आपके को Manuel यह पर 1 तॉभर और मैं दावे की साथ कह सकता हूं कि कोई को अखिक नहीं बची होगी चो मैंने अपने विडियो में अश्रय ना किया हो जिसके बारे में मैंने डिसकस पूछा था इंस्टाग्राम पे डीम में पूछा था इन्होंने पूछा है कि जॉब रोल कौन सा मिलता है और सेल्स के अलावा कोई ऑप्सन है और कैसे करना होता है सेल्स कोई एक्जामपल अगर आप दे सकते हैं तो वही जो मैंने अभी दो मिनट तक जिसके बारे में मैंने बात किया वही चीज आ गई ना कि इन्होंने इसका मतलब है कि मेरे वीडियो नहीं देखे हैं इन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है क्योंकि जॉब रोल से रिलेटेड और सेल्स कैसे करें यह दोनों पे मैं एक डेडिकेड़ेट वीडियो बना चुका हू इस पे मैं अल्रेडी डिसकस कर चुका हूँ इन टॉपिक्स को तो यहां मैं इसको आंसर नहीं करूंगा पता नहीं इसको क्यों लिख लिया था बट ठीक है कोई बात दूसरा कोईस्चन है रिशी केस पांडे ने पूछा है अब मुझे SDFC फ्यूचर बेंकर प्रोग्राम क को फिर वही है कि मेरा की एक बार डिटेल पूरा आप लगभग ना सारे तो दो तीन वीडियो देख लिए जैसे इनायन सारी वाला देख लिए मेरा एक्स्पिरियंश जो है उसके बारे में वह वीडियो देख लिजे और बाकी आपको जो ठीक लगे मैंने थमनेल पर जो ल मैंने अपलाई किया था टेस्ट के लिए मेल भी आया है दोखो यहां पर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि तयारी का जो बात है जहां तक तयारी आप कैसे करशाए हैं इसमें जो बैसिक बैंकिंग की जो तैयारी होती है जैसे आई बीपीर्स की होती है या कोई भी रिजनर र वीडियो के माध्यम से आपको आंसर करना होता है तो उसमें आपको बस कुछ नहीं करना है सामने बैठके वीडियो में बोलना है तो ऐसे questions के answer के लिए जिसमें वीडियो के तो आपको reply करना है उसमें सबसे अच्छा है कि आप practice करिए कि सामने अगर camera है तो आप कैसे बात करें तो उन चीजों को आप अकेले में बैठके बोलने की practice करिए इन चारी चीजों पर प्रैक्टिस कर सकते हैं यहां से आपको एक confidence आएगा और आप इसको अच्छे से कर पाएंगे यहां जो video camera की recording होती है उसका मकसद ही यह है कि आपके confidence level को देखा जा और आपके expressions को देखा ज देते हैं exactly assistant manager पूरे दिन में क्या करता है और sales target किस तरह का होता है इस पे एक video बनाईए हां यह एक अच्छा question है और यह पिछले कई मतलब मैंने देखा है कई बार यह question आया मेरे सामने मैंने लोगों को reply किया है comment में आज इसको यहां पिक कर लिया मैं एक dedicated video बनाना चाहता ह जिसमें मैं बात करूंगा कि पूरा दिन हमारा कैसे जाता है पूरा दिन हमें हम लोग क्या करते हैं सुबा मॉनिंग से लेकर के एकदम इवनिंग तक मैं पूरी detail में इसके बारे में मैं चर्चा करूंगा अब चुकि इस समय मार्स का एकदम closing का महीना चल रहा है तो थोड मैं इस टॉपिक में वीडियो लाओंगा और मैं अपरिल में लाओंगा इस पे यह पूरा detail में इस पे मैं बात करूंगा तो देखो questions तो मैंने इतने ही लिए थे sales के अलावा इसमें दो चीजें और involve होती है operations और service और दोगों ऐसा नहीं है कि आपको यह दोनों नहीं करने होंगे sales तो मतलब आपका core job role होगा बट उसके साथ साथ आपको services पे काम करना पड़ेगा service in the sense कि अगर कोई customer request है को customer query है तो उसको resolve करना यह आपका काम है और अगर customer आपके portfolio का है then this is your primary work तो यह काम है साथ ही साथ अगर आपके पास कोई operational work आता है मतलब अगर आप किसी छोटी ब्रांच में है किसी रूरल ब्रांच में है तो वहाँ पे आपको करना क्या पड़ सकता है लाइक जैसे मैं अभी एक रूरल ब्रांच में हूं तो रूरल और और मुझे करना पड़ता है कि मुझे oh operational वर्क भी करने पड़ जाते हैं जैसे मुझे अगर कैसियर the timeím Chinese चुटी पे हर तो मुझे उसका काम भी करना पर जाता है मुझे cash काम भी समयना पर सकता है काउंटर भी समालना बाढ़ सकता है मुझे अपना तो काम करना ही है वो तो मुझे करना ही करना है साथ ही साथ अगर मान लेते हैं हमारे ऑपरेजन के जो मैनेजर आगर वो जुट्टी पर है तो उनका काम मुझे करना पर सकता है like customer queries प्रिश्ट करना यह सब करना मेरा काम हो जाता है तो सेल्स के अलावां यह काम है जो हमको करने पड़ते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक करिए और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लेजिए यह आपके सामने जो वीडियो दिख रहा है इसको भी जरूर देखे जाएगा मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में तिल दन खुस रहे हैं मस अदो अधि अपले कर दो सब्सक्राइब है झार दो HAँ बार दो सुट ग्री ऐबे लाइब हैं दो से पहा है टुस्टाइब है